स्वागत है आफ सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल फैक्ट्स टाइम में दोस्तो ये तो आफ सभी को पता है के पाकिस्तान 1947 से पहले बारत देश का ही इसा हुआ करता था लेकिन 1947 में होई बटवारे के बार पाकिस्तान और भारत एक दूसरे से अलग हो गए और इसके बाद दोनों ही देश एक दूसरे के जानी दुष्मन बन गए इतना समय गुजर जाने के बाद भी इनकी तलखिया कम नहीं हुई दोनों ही देश एक दूसरे को नीचा दिखाने का कोई भी मौका हाथ से जाने नहीं देते इसका कारण है हमारा राजनीतिक महौल जो चंद वोटों की खातर भारती जंता को पाकिस्तान और पाकिस्तानी जंता को भारत के ख़लाफ करते हैं इसे वो लोग जीत तो जाते हैं लेकिन उन में दूरियां और भी बढ़ जाती हैं लेकिन जब ये दूरियां कम होंगी तो इस दिन दिली से खैबर तक एक ही पंजाब होगा वो कहते हैं ना कि ना हिंदू बुरा ना मुसल्मान बुरा जो बराई पे उतर जाए वो हर एक इनसान बुरा दोस्तों हर एक सिक्के के दो पहलू होते हैं एक अच्छा और दूसरा बुरा और हमारे इस प्रोसी देश की कुछ हचाईयां भी हैं और बुराईयां भी जिनके बारे में बहुत ही कम लोग जानते हैं तो आएए जानते हैं पाकिस्तान के बारे में कुछ अमेजिंग बातें जो यकीनन आप पहले नहीं जानते होंगे इससे पहले कि हम अपनी वीडियो को स्टार्ट करें हमारे चैनल पर आने वाले सबी नए दोस्तों से हमारी बिंती है कि अगर आपने हमारे यूट्यू पर मतलब है Land of Pure जिससे Islamic Republic of Pakistan भी कहा जाता है दक्षन एशिया में स्तित्त एक इसलामिक देश है और ये संसार का वहद ऐसा देश है जो इसलाम के नाम पे कैम हुआ जिसकी सिमाए पूर्व में भारत, उतरपूर में चीन और पस्चम में अफगानिस्तान और एरान से मिलती है जब पाकिस्तान को वर्ल्ड का 33 सबसे बड़ा देश माना जाता है जिसका कुल एरिया 8,893 स्क्वेर किलोमेटर तक फैला हुआ है इसके लावा पाकिस्तान वर्ल्ड के उन 10 देशों में से भी एक है जहां पर हर परकार की धरती मजूद है जहां पर हर डेड़ गेंटे की पाकिस्तान की सीना वर्ल्ड की छटी सबसे बड़ी सीना मानी जाती है जिसकी कुल संक्या साड़े 6 लाग से अधिक है इसके लावा पाकिस्तान की आर्मी मुसलिम दुनिया में महलाओं की सबसे अधिक आर्मी रखती है एक अमेजिंग बात ये के पाकिस्तान अपने हर एक सोल्जर पर 10,000 डालर खर्च करता है जो के तकरीबन 10 लाग के करीब बनते हैं इसके लावा भारत देश अपने हर एक सोल्जर पर 25,000 डालर खर्च करता है और इसी तरह दुनिया की सूपर पावर यानि United States of America अपने हर एक सोल्जर पर 4,000,000 डालर खर्च करता है United Nation की अनुसार पाकिस्टान में इस संसार का सबसे बड़ा एरिगेशन सिस्टम मजूद है जिसका अंदाजा इस बास से लगाया जा सकता है कि रशिया पाकिस्टान से एरिया के लिया से कई गुना बढ़ा है लेकिन पाकिस्टान का एरिगेशन सिस्टम रशिया से तीन पाकिस्टान में 20% जनसंख्या ऐसी है जो दिन में 100 पैसे भी कम कमाते हैं और 8% जनसंख्या ऐसी है जो रात को भूकी सोने पर मजबूर है पाकिस्टान की महलाओं को इस संसार की सबसे सुन्दर महलाएं माना जाता है शायद यही कारण है कि पाकिस्टान में अफेर की मात की जाए तो यहाँ पर सबसे अधिक लोग इसलाम धर्म का पालन करते हैं जिनकी संख्या कुल जंसंख्या में से 96 प्रतिशत है 1.8 प्रतिशत यहां हिंदु धर्म का पालन भी करते हैं एक शारिया 5 प्रतिशत लोग यहां क्रिस्चन धर्म के मानने वाले भी मजूद हैं और यहां पर हर साल एक लाग से भी कम टूरिस्ट घूमने के लिए आते हैं पाकिस्तान इंडोनेशिया के बाद दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा मुस्लम पापूलेशन वाला देश है और कहा जाता है कि 2030 तक पाकिस्तान मुस्लम पापूलेशन के साथ वर्ल्ड का सबसे बात की जाये तो पाकिस्तान की एकॉनमी 1.2 ट्रिलियन यूएस डालर है जिसकी दुनिया में 24 वे नंबर पर गिंती होती है पाकिस्तान की इंटेलिजेंस अजंसी ISI को वर्ल्ड की नंबर वन इंटेलिजेंस अजंसी माना जाता है इसके लावा एशिया का सबसे बलंद त संख्या सबसे बड़ी मात्रा में है पाकिस्तान में 50 से भी अधिक यूनिवरस्टियां पाई जाती है पाकिस्तान की एगर राइधानी की बात की जाये तो पाकिस्तान की राइधानी इसलामाबाद है जो दुनिया का दूसरा सबसे सुन्दर सिटी भी माना जाता है इसके पर 21 मिलियन से अधिक अफराद इंटरनेट यूज़ करते हैं इस्टिटूट ऑफ यॉर्पियन विजनस एडमिनिस्टेशन के द्वारा किये गए एक सर्वे के अनुसार पाकिस्तान को इस संसार का चौता इंटेलिजेंट देश माना गया है पाकिस्तान एकलोता एक ऐसा मुसलम देश है जिसका रिसर्ट सेंटर इंटर कटिका में स्थित है और इस संसार में 50% फुटबाल अकिला पाकिस्तान ही एक्सपोर्ट करता है पाकिस्तान का कालिंग कोड प्लस 92 है और डुमेन नेम डाट पीके है हाकी को पाकिस्तान की नैशनल गेम होने का सम्मान हासल है मारखोर को पाकिस्तान का नैशनल एनिमल माना जाता है चकोर को पाकिस्तान का नैशनल बड माना जाता है निहारी को पाकिस्तान के नैशनल फूट का दर्जा दिया जाता है आम को यहां का नैशनल फूट माना जाता है गन्य के रास को पाकिस्तान का नैशनल ड्रिंक माना जाता है जैस्मीन के फूल को पाकिस्तान का नैशनल फ्लावर होने का समान हासल है हमालियन दिदार को यहां का नैशनल ट्री माना जाता है इस देश में यूज होने वाली क्रंसी को पाकिस्तानी रुपया कहा जाता है पाकिस्तान के पास इस संसार का सबसे बड़ा Embolize सिस्टम हुए मजूद है जिसे एक private company के दिवाराच लाया जाता है जो idi foundation के नाम से जाना जाता है पाकिस्तान की फिल्म इंड़स्ट्री को लॉलिवुड कहा जाता है इस संसार का दूसरा सबसे बड़ा मौंटेन केटू और दूसरी सबसे बड़ी साल्ट माइन भी आपको पाकिस्तान में ही देखने को मिलेगी दोस्तों कहा जाता है कि इस संसार का आठवा जुबा पाकिस्तान में इस दित है इस जुबे का नाम कराकरम हाईवे है इस हाईवे की लंबाई 1300 किलो मीटर है ये हाईवे कराकरम की पहाड़ियों के बीच से गुजरता है इसकी उंचाई 15,395 फीट है इसके लावा इसको वर्ल्ड की सबसे उंची हाईवे भी माना जाता है जो पाकिस्तान को चीन के साथ जोड़ती है पाकिस्तान के पास लेशियर सिस्टम भी पाकिस्तान में ही मजूद है जिसे ब्याफू गलेशियर के नाम से जाना जाता है पाकिस्तान के नैशनल एंथम की दुन को इस संसार की सबसे सुरीली धुन माना जाता है पाकिस्तान दक्षन एशिया का दूसरा और इसलामिक देशों में पहला ऐसा जिसके पास न्यूकलिर पावर है और पूरे वर्ड में छे ही ऐसे देश हैं जिनके पास परमानों शक्ती मजूद है इसके लवा पाकिस्तान को इस संसार का 11 पावरफुल देश भी माना जाता है इस देश में एरान और भारत के बाद सबसे अधिक शिया मुस्लिम रहते हैं दुनिया का सबसे बड़ा हाथों के दिवारा बनाया गया फारेस्ट भी पाकिस्तान में स्थित है जो छंगा मंगा फारेस्ट के नाम से जाना जाता है यह फारेस्ट 12,000 एकर में फैला हुआ है इसके अलावा दुनिया में सबसे अधिक पेल लगाने का रिकार्ट भी पाकिस्तान के पास ही है दुनिया का वाद जरखेश सहरा भी पाकिस्तान में स्थित है जो थरपारकर के नाम से जाना जाता है दोस्तो पाकिस्तान एक ऐसा देश है जो इसराइल को तसलीम नहीं करता यही कारण है कि इनके दरम्यान आज तक कोई भी डील नहीं हुई लेकिन अगर भारत देश की बात की जाये तो भारत के साथ इसराइल का ऐसा रिश्ता है जैसे शरीर के साथ आत्मा का तो अगर आप इसराइल के बारे में जानकारी प्राप्त करना चाहते हैं तो मुझे कमिंट बॉक्स में जरूर बताइएगा मैं जल्दी इसराइल पर वीडियो बना कर आप लोगों के साथ जल्द जल शेयर कर दूँगा और अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा और अपने फ्रेंड्स और फैमली मेंबर्स के साथ शेयर भी जरूर कर दीजिएगा अब अपने इस दोस विकी को दीजी अनुमती और अपने इस दोस विकी को दीजी जरूर कर दीजिएगा